हमारा टॉपिक है Biomechanics. Biomechanics का चैप्टर नंबर वन आज हम स्टडी करेंगे, जो कि है what is biomechanics. Biomechanics एक ऐसी फील्ड है जिसके हम स्टडी करते हैं कि मैकेनिकल प्रिंसिपल्स किस तरह हमारी बॉडी के ऊपर एक्ट कर रहे हैं। मैकेनिक्स के अंदर जो है वो डिफरेंट फोर्सेस होती हैं जो कि एक्ट कर रही होती हैं हमारी बॉडी के ऊपर, जैसे एक्सटर्नल फोर्सेस होती हैं जैसे ग्रेविटी, या इंटरनल फोर्सेस होती हैं जैसे कि मसल्स या टेंडन्स उनको प्रोड्यूस कर रहे होते हैं। हमारी बॉडी के अंदर जो मैकेनिकल लीवर्स प्रेजेंट है वो किस तरह एक्ट करते हैं हमारी बॉडी के ऊपर, और हमारी बॉडी के फंक्शनिंग और स्ट्रक्चर को ये फोर्सेस, बायोमैकेनिकल फोर्सेस किस तरह एक्ट कर रही हैं और हमारे स्ट्रक्चर और फंक्शन को चेंज कर रही हैं या मेंटेन कर रही हैं, ये सब हम इसमें स्टडी करेंगे Biomechanics के अंदर। Biomechanics के अंदर हम पोस्चर को भी स्टडी करते हैं कि हमारे बॉडी का जो पोस्चर है वो किस तरह से मेंटेन रहता है, कौन-कौन सी फोर्सेस उनके ऊपर एक्ट कर रही हैं और उसको अलाइन कर रही हैं। Biomechanics के अंदर हम जो है वो जिक्र होगा इन चीज़ों का, dynamics, statics, kinematics and kinetics. तो डायनामिक्स का मतलब है कि मोशन जिसके अंदर मूवमेंट हो, यानी वेलोसिटी चेंज हो रही है, कोई ऐसी मोशन जिसके अंदर वेलोसिटी चेंज हो रही है और एसेलरेशन है, उसे हम कहेंगे डायनामिक्स। स्टैटिक्स का मतलब है कोई चीज़ स्टिल है, तो इसके अंदर हम दो तरह की मोशंस को स्टडी करेंगे, यानी कि कोई ऐसी मोशन है यानी जिसमें वेलोसिटी बिल्कुल ज़ीरो है, यानी कि कोई चीज़ रेस्ट पे है, जबकि ऐसी मोशन जो जिसके अंदर मोशन तो है लेकिन जो है वो हमारी स्पीड चेंज नहीं हो रही, वेलोसिटी कांस्टेंट है कि कोई एसेलरेशन नहीं आ रही, तो वो भी हम स्टैटिक्स के अंदर स्टडी करेंगे। अब काइनेमेटिक्स का मतलब है मोशन किस तरह की है वो हम स्टडी करेंगे काइनेमेटिक्स में, यानी अब हमारी मोशन है उसके ऊपर स्पीड कितनी लग, कितनी उसकी स्पीड है, क्या-क्या चीज़ें उस पर एक्ट कर रही हैं, यानी कि उसकी एसेलरेशन कितनी है और किस प्लेस पे वो हो रही है, ये सब कुछ हम स्टडी करेंगे काइनेमेटिक्स में। मोशन की ऑल डिस्क्रिप्शन काइनेमेटिक्स जो है वो स्टडी करेंगे हम इसके अंदर। जबकि हम काइनेटिक्स में स्टडी करेंगे कि कौन सी फोर्सेस हैं जो कि हमारी बॉडी पे एक्ट कर रही हैं और उस मोशन को प्रोड्यूस कर रही हैं। इसके अंदर Biomechanics के अंदर हम डिफरेंट चीज़ों को स्टडी करेंगे, डिफरेंट ब्रांचेस को, जैसे काइनेसियोलॉजी और स्पोर्ट्स मेडिसिन भी रिलेटेड है इसके, तो हम उनको भी स्टडी करेंगे।